Hello everyone, welcome back to my channel. Guys, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे हैं, खुश हैं और अपनी लाइफ में भी आगे बढ़ रहे हैं। तो अभी जो reading करने वाली हूँ आप सभी लोगों के लिए, जानेंगे कि why does this situation keep repeating itself in your life. Means कोई ऐसी Situation है जो बार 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 आपके सामने आ जाती है, आप चाहते नहीं हो कि ऐसा बार बार रिपीट हो, लेकिन वो हो रहा है, तो क्यों हो रहा है? ऐसा क्या आपको सुनने जानने की ज़रूरत है जिससे कि वो पर्टिकुलर Situation रिपीट ना हो और आप उस पर्टिकुलर फेज़ को कंप्लीट कर कर आगे बढ़ जाओ। वैसे आजकल प्रेडिक्शन में आ रहा है कि आप कुछ नए फेज़ में जाने वाले हो, ऐसा प्रेडिक्शन में देख, देखा है मैंने, लेकिन कुछ के साथ ऐसा हो रहा होगा कि Situation रिपीट हो रही है। कुछ पर्टिकुलर चीज़ें हैं जो बार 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 आपके सामने आ जाती हैं, कोई छोटी मोटी भी हो सकती है, कोई मेजर भी हो सकती है, क्योंकि बहुत सारे लोग यहाँ पर reading को देख रहे हैं। तो जैसा भी है, चाहे वो Situation छोटी है या मेजर है, जैसी भी है, रिपीट क्यों हो रही है, क्या हमें ऐसा करना चाहिए जिससे कि ये Situation पूरे तरीके से कंप्लीट हो जाए और आप एक नई Situation में जाएँ, कुछ नया सीखें, कुछ आगे अपने you know healing में आगे बढ़ें, अपनी जर्नी में आगे बढ़ें, इन फेजेस में फंसकर ना रह जाएँ। तो ये reading आपको इस तरीके से हेल्प करेगी, ठीक है। तो शुरू करने से पहले लेकिन मैं आपको बता दूं कि जनरल प्रेडिक्शन है, तो हो सकता है सभी के साथ रेजोनेट हो, हो सकता है ना हो, so please keep an open mind and ये reading timeless है। जब भी आप यहाँ तक पहुँच रहे हैं आप देख सकते हैं। अ, अगर आपको डिटेल में जानना है अपने बारे में, personal reading बुक कराना है, इसका Option है। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मेरा, अ, Instagram आईडी का लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप मुझको DM कर सकते हैं, ठीक है। और प्राइजेस reading को बुक कराने के पूरा टर्म एंड कंडीशन लिखा हुआ है अच्छे से, आप पढ़कर तभी मुझे कांटेक्ट करें। क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं, टैरो सीखना चाहते हैं मुझसे, तो भी आप मुझे Instagram पर कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए, वैसे एडमिशन बहुत जल्दी क्लोज होने वाले हैं, तो जितने भी लोग इंटरेस्टेड हैं सीखने में, जल्दी मुझे कांटेक्ट कर लें। Let's see कि क्या आएगा। Why does this situation keep repeating itself in your life? Let's see क्यों ये Situation बार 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 रिपीट हो जाती है। Six of cups, justice, three of swords, the star, knight of pentacles, temperance. Okay, दो कार्ड एक साथ हैं तो उनको ले ले, तीन कार्ड हैं एक्चुअली, ठीक है। आपके reading में ज़्यादा इस टाइम मेजर आरकाना आए हैं और, अ, यहाँ से एस ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है। I know कि सारे कार्ड्स नहीं दिख रहे हैं, थोड़ा सा अरेंज कर लेती हूँ मैं कैमरे को। एक्चुअली मेरा ट्राईपोड थोड़ा सा लूज़ हो गया है और ये ठीक से ना बैलेंस नहीं हो पाता, तो मुझे नया ख़रीदना पड़ेगा। देखते हैं मैं कब तक इसको ऑर्डर कर पाती हूँ।
आई होप कि अभी तो दिख रहा है, इससे ज़्यादा ये एडजस्ट हो नहीं रहा है, ये लूज़ हो गया है, ये बार बार नीचे हो जाता है। चलिए गाइज़, आपको आई होप के कार्ड्स तो दिख ही रहे हैं ना। हम्म, ऐसे कर देती हूँ मैं। ओके, अभी थोड़ा बेटर है पहले से। हम्म, तो why does this situation keep repeating itself? देखो, पहला कार्ड आया है हमारे पास सिक्स ऑफ कप्स का। ये जो कार्ड होता है ना, ये हमें पास्ट मेमोरीज, पास्ट लाइफ, ठीक है, ओल्ड मेमोरीज, ये सब दिखा रहा है। I don't know क्या Situation है, बट जो भी Situation है उसमें आपका पर्टिकुलर एक बड़ा सा ड्रीम है जुड़ा हुआ है, जिसमें काफ़ी स्ट्रगल होता है आपको, और कभी-कभी लगता है पता नहीं पूरा होगा या नहीं होगा। I don't know, ये मैरिज है कि because we have justice card, तो ये आपका कुछ प्रोफेशन हो सकता है या कोई कोर्ट मैरिज का कुछ केस या कुछ, कुछ तो ऐसा चल ही रहा है, ठीक है, अ, जिसमें काफ़ी आपको हार्ट एक होता है, काफ़ी आप you know ऐसे हो गए हो कि अब कुछ नहीं बचा, शायद कुछ हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, कुछ ऐसा भी आपको लगता है। लेकिन एक चीज़ मैं आपको बता देती हूँ, ये कोई मेजर है, ठीक है, हो सकता है इसमें आपको छोटी-छोटी विक्ट्री मिल जाती हैं और आपको लगता है कि आप आगे बढ़े हो, ऑब्वियसली बढ़ रहे हो because we have temperance card. Temperance card तो मुझे हीलिंग दिखा ही रहा है कि आप हीलिंग में हो अपनी इस पर्टिकुलर Situation को लेके। तो सिक्स ऑफ कप्स मीन्स कुछ पास्ट एक्शन, कुछ पास्ट ड्यू, ठीक है, ऐसा कुछ, कुछ है जो अभी भी आपका पूरा नहीं हुआ है, जो भी कोई पास्ट का कर्मा है, कुछ ऐसा चल रहा है पर्टिकुलर आपके साथ जो अभी भी हील होना बाकी है, क्योंकि हीलिंग के साथ साथ वी हैव हर्मिट कार्ड है ना, और थ्री ऑफ सोर्ड्स कार्ड, यानी कि इससे रिलेटेड जो भी लेसन्स हैं या जो भी you know कर्मा पूरा आपको करना है वो अभी प्रोसेस में है, पूरा नहीं हुआ है पूरी तरीके से, ठीक है, तभी हर्मिट की एनर्जी है, लेकिन साथ में टेम्परेंस की एनर्जी है। ये बहुत अच्छी बात है क्योंकि आप हीलिंग में हो ऑलरेडी, आप काम कर रहे हो अपनी Situation को ठीक करने के लिए। तो ये क्यों रिपीट हो रही है? क्योंकि ये ख़त्म नहीं हुई है पूरे तरीके से। कहीं ना कहीं आपके एक्शन में भी कमी आ जाती है, कहीं ना कहीं आप ना you know misguide हो जाते हैं या फिर अपने ट्रैक से इधर उधर हो जाते हैं, बिकॉज यहाँ पे घोड़ा तो शांत शांत खड़ा है ना, इसीलिए मैं कह रही हूँ। कोई बात नहीं, शांत खड़ा है, बट फिर भी आप अपने इस टारगेट को बहुत अच्छी तरीके से देख रहे हो, एनालाइज कर रहे हो। इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, लेकिन ये Situation ख़त्म होगी। एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहती हूँ, अभी आप इस प्रोसेस में अगर आप समझ रहे हो बहुत हील हो गए हो, अभी थोड़े इमेच्योर आप दिख रहे हो, हालांकि आप ऑप्टिमिस्टिक हो, आप अच्छा सीख रहे हो, आप आग, आगे बढ़ने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन फिर भी पेज की एनर्जी एक किड एनर्जी होती है, मेच्योर एनर्जी होती है। आपको थोड़ा ज़्यादा स्ट्रेंथ चाहिए। डिवाइन आपसे कुछ डिमांड कर रहे हैं कि स्ट्रेंथ बढ़ाइए, करेज बढ़ाइए, ठीक है, अपने टारगेट को अचीव करने के लिए या फिर इस पर्टिकुलर फेज को कंप्लीट करने के लिए, ताकि ये सिचुएशन बार बार रिपीट ना हो। ये आपके बहुत बड़े गोल के साथ जुड़ी हुई है सिचुएशन। इसमें आपको विक्ट्री मिलती है, जस्टिस भी मिलता है, आपके आपके एक्शन का रिवॉर्ड भी मिलता है, लेकिन अभी भी ये पूरा नहीं हुआ है because we have six of cards here. Six of cups card दिखा रहा है कि कुछ तो पास्ट का आप you know चुका रहे हो। दैट इज़ वाई ये सिचुएशन आपके सामने बार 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 रिपीट हो जाती है। कोशिश करिए जो लेसन आपने आज सीखा वो कल दोबारा ना सीखो, ऐसी मिस्टेक दोबारा ना कर दो कि डिवाइन फिर से वो सिचुएशन आपके सामने ले आए। मेक श्योर कि अगर आज कुछ सीखा है, आपने किसी एक इमोशन पे कंट्रोल करना सीखा है, तो वो जो सीखा है वो कल आगे बढ़े। ये नहीं कि भूल जाएं आप उस सीखे हुए को, भूलोगे तो फिर से सिखाएंगे डिवाइन, समझ रहे हो आप? तो ये वाली बात है। ऐसे सिचुएशन डाल देंगे आपकी लाइफ में जब आपको फिर से वो सिनेरियो रिपीट होगा, फिर से आप सीखोगे। तो बेस्ट तरीका यही है, जो आज सीखा है वो कल आगे लेकर बढ़ना है, उसको भूलना नहीं है, ठीक है। ये आप कर सकते हो बिकॉज ये जो भी है सिनेरियो, अगर चीज़ें रिपीट हो रही है आपको स्ट्रांग बनाने के लिए रिपीट हो रही है, because we have strength card here. ये जो कार्ड है ना, ये कार्ड बहुत पॉजिटिव है, लेकिन खुशियों से भरा कार्ड नहीं है, ये रिस्की कार्ड है और बहुत स्ट्रेंथ मांग रहा है, बहुत ज़्यादा आप, आपसे हिम्मत की डिमांड हो रही है कि आप सीखो, समझो और आगे बढ़ो। जो भी टारगेट है आपका मेजर है, मेजर है guys. Ace of swords, new beginning आएगी, बिल्कुल आएगी, थोड़ा सा पेशेंस रखना पड़ेगा बिकॉज टेम्परेंस एंड स्टार दोनों कार्ड पेशेंस मांग रहे हैं, ठीक है। लेकिन हो जाएगा सब कुछ clear because we have justice, तो जस्टिस तो डिवाइन आपको दिलाएंगे। जस्टिस का मतलब ना कर्म का फल मिलना भी होता है। तो ये जो पास्ट की एनर्जी आ रही है ना आपके साथ, वही चुका रहे हो आप इस सिचुएशन को, अगर ये रिपीट हो रही है तो। अब चलो ठीक है, सिचुएशन हमने जान लिया क्यों रिपीट हो रही है, क्या हमसे गलतियां हो रही है, ठीक है, हमें और स्ट्रेंथ अपने अंदर लाने की ज़रूरत है, ये सारी चीज़ें हमें समझ में आ गई है। तो अब हम ऐसा क्या करें कि हमारा जो मैनिफेस्टेशन करने का तरीका है वो और ज़्यादा बढ़ जाए, ठीक है, हमारे जो एफर्ट्स हैं, हमारी जो प्रेयर हैं वो अच्छे से काम करें, है ना। तो कुछ ऐसा भी तो करना पड़ेगा ना हमको। तो गाइज़ इसका एक सिंपल सीधा सॉल्यूशन है, आज से ही अपने सारे जो आपके एक्शंस हैं ना वो एकदम राइट होने चाहिए। कोई आपके एक्शन से हर्ट ना हो, आप किसी को हर्ट ना करें, आप किसी और से हर्ट भी ना होएं, ठीक है। ये भी एक खुद को भी हर्ट करना गलत कर्म क्रिएट करना होता है। तो ना कोई आपको हर्ट करे, ना आप किसी से हर्ट हो। अगर आपको लगता है इस पर्टिकुलर इंसान से आपकी नहीं बनेगी, उससे आपको अच्छी वाइब नहीं आ रही है, तो आप थोड़ा डिस्टेंस बना लें, आप वहाँ पर जाएं ही ना। वो जो बोले एक कान से सुन के दूसरे से निकाल दें, ठीक है, न्यूट्रल रहें एकदम। एक तो आप ये कर सकते हैं, कर सकते कि आपको करना ही चाहिए अपनी Situation को पूरा ख़त्म करने के लिए। जितने भी लोगों से आपको हेट हो रहा है या उनके लिए हेट फीलिंग्स आ रही हैं, उनको माफ़ करके आगे बढ़ जाएं, दूसरा तरीका। तीसरा तरीका, आप थोड़ा सा ना मेडिटेशन करें। मेडिटेशन में जिस भगवान में आप बिलीव करते हैं उनका नाम लें बार बार, ठीक है। तो ये भी एक तरीका है, क्योंकि नाम का जाप करने से आपके अंदर पॉजिटिविटी आएगी, आपके अंदर पीस आएगा और ये आना बहुत ज़रूरी है आपके एक्शन को सही करने के लिए, ठीक है। तो ये कुछ तरीके हैं जिन्हें आप फॉलो कर सकते हैं। माफ़ लोगों को कर दो, क्योंकि उनको लेकर अगर हेट है या थोड़ा सा भी जेलसी, कुछ भी कह लो, हेट ही मेन मैं वर्ड बोलूँगी, अगर ऐसा है और आप कुछ मैनिफेस्ट कर रहे हो तो उसमें अड़चने आती हैं। तो मेक श्योर कि आप आगे बढ़ रहे हो। देखो, जो जिनसे आप हेट कर रहे हो या जो आपको पसंद नहीं करते, आप किन्हीं को पसंद नहीं करते, कुछ नहीं है ऐसा, ठीक है। उनका लेवल और आपके लेवल में डिफरेंट है, बहुत सारा डिफरेंस है। तो ये समझ लिया करो कि चलो भाई आप, आप उनसे ज़्यादा समझदार हैं। समझदार इंसान हमेशा माफ़, हमेशा माफ़ करता है और आगे बढ़ जाता है, ठीक है। तो वही चीज़ आपने करनी है और आगे बढ़ना है, ताकि कोई बर्डन आप लेकर ना चलो और अपने काम को अच्छे से कंप्लीट कर सको। क्योंकि ना भगवान वही दे रहे हैं जो कभी आपने पास्ट में किया है। I don't know इस जन्म में किया है या किस जन्म में किया, I don't know, ठीक है। Because ये जो कार्ड है ना, ये बस पास्ट लाइफ दिखाता है। अब वो इसी लाइफ का पास्ट है या आपका पिछले जन्म का पास्ट है, I don't know, but yes ये आई है ये Situation. तो ये Situation आई है तो अब आपको पता चल गया है और अब आपको कैसे एक्शन लेना है, क्या करना है, you know very well. मैंने आपको सॉल्यूशन बताए, तरीके बताए कैसे आप इस फेज़ को पूरी तरीके से कंप्लीट कर पाओगे। तो I hope कि ये reading आपके साथ रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। अभी के लिए बस इतना ही guys, bye bye, take care.